हेलो क्लास फ़ोर्थ तो आज हमारा जी के में चैप्टर है Home Sweet Home. तो आज हम इस चैप्टर को देखेंगे Home Sweet Home यानी घर प्यारा घर। चलिए इस चैप्टर को हम देखते हैं क्या है इस चैप्टर में। इसमें दिया गया है name the different types of houses which are made across the world यानी विभिन्न प्रकार के घरों के नाम बताइए जो दुनिया में बने हुए हैं। तो नाम बताने हैं घरों के। तो चलिए, किस घर को क्या कहते हैं? पहला है a house made with mud hay and hug dung. Hay and dung. तो यानी मिट्टी और घास और गोबर से बना घर। तो वो उसको क्या कहते हैं? जो मिट्टी घास से बना होता है, घास फूस से बना होता है, उसको क्या कहते हैं? वो होता है कच्चा हाउस। तो हम यहाँ लिख देंगे कच्चा house. K U T C H A house, H O U S E. Okay बच्चों, अब है हमारा सेकंड नंबर पे। A beautiful house often seen in cities, यानी शहरों में अक्सर देखे जाने वाला एक सुंदर घर होता है ये। तो इसको क्या कहते हैं हम? घरों में जो सुंदर घर होता है वो क्या होता है ये? इस तरीके का क्या होता है? ये होता है बंगलो। तो हम इसे लिख देंगे bungalow, B U N G A L O W, bungalow. बच्चों जब आप इसको करें ना तो इस तरीके से करना, नंबर वन डाल के इसके सामने इस तरीके से डैश लगाओगे, उसके आगे लिख दोगे इसका आंसर। इस तरीके से आपको ये नोटबुक पे नोट करना है। तो चलिए अब हमारा third, very high building in a metro city, यानी मेट्रो शहर में बहुत ऊँची बिल्डिंग यानी इमारत। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं स्की पर, यानी S K Y skyscraper, C R A P E R. अब है हमारा फोर्थ नंबर पे ए हाउस ऑन व्हील, यानी एक घर जो क्या है जिस पहिए पर होता है। एक घर जो पहिया पर होता है वो क्या होता है, उसको कहते हैं उसको कहते हैं caravan C A R A V A N. अब है, ये देखिए इस तरीके का होता है, ये पहियों पर चलता है। अब है हमारा फिफ्थ नंबर पे a house made of thick canvas यानी एक घर होता है जो किससे बना होता है? घने कैनवास से बना होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं? वो इस तरीके का होता है। उसको क्या कहते हैं? वो होता है टेंट। तो हम यहाँ लिख देंगे टेंट। अब है हमारा सिक्स नंबर पे a house floats on water. एक हाउस यानी एक घर जो पानी पर तैरता है, एक घर पानी पर तैरता है, वो क्या होता है? उसे कहते हैं हाउस बोट। वो इस तरीके का होता है हाउस बोट। बोट होती है, उसमें घर होता है, हाउस बोट उसे कहते हैं, हाउस बोट। अब है हमारा सेवन नंबर पे a building of multiply houses, यानी कई घरों का निर्माण होता है। एक घर में कई घरों का निर्माण होता है, कई घर होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? वो होता है इस तरीके का। एक बिल्डिंग में कई सारे घर होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? वो होता है फ्लैट्स। फ्लैट बोलते हैं उसे, फ्लैट्स। एक घर में कई सारे फ्लैट्स होते हैं इस तरीके से। अब है हमारा एट नंबर पे a house raised on piles over the surface of soil और ए बॉडी ऑफ वाटर, यानी मिट्टी की सतह या पानी के शरीर पर ढेर पर उठाया गया घर होता है। ये इस तरीके का होता है, उसे क्या कहते हैं? स्टिल्ट हाउस। स्टिल्ट हाउस यहाँ लिख देंगे, S T I L T, stilt house. तो बच्चों आज ही हमारा chapter home sweet home complete हो गया। आप इस चैप्टर को जो भी आप होमवर्क जिस पे कर रहे हैं नोटबुक पे, फेयर नोटबुक पे, उसी के आगे आप इस चैप्टर को कर लेना। और जितना भी आपको होमवर्क दिया जा रहा है बराबर, साथ ही साथ आप उसको पूरा करिए और लर्न जरूर करिए। आप जितना भी आपको बताया जा रहा है उसको लर्न बराबर करते रहिए। ओके।